जो website से करे प्यार वो backup से कैसे करे इनकार। Website का backup आपके बिजनेस, आपके ब्लॉग का इंश्योरेंस है और ये एक ऐसा इंश्योरेंस है जो आपको फ्री में मिलता है। हर एक hosting panel के अंदर एक backup एंड restore टूल होता है जो कुछ इस तरह का दिखाई देता है। अब ये है बहुत पावरफुल, लेकिन जो इसके ऑप्शन है वो इतने ज्यादा कंफ्यूजिंग है कि 95% लोग इसे यूज ही नहीं करते हैं और अपनी website को एकदम कमांडो स्टाइल में बिना किसी झिझक के चलाते रहते हैं। कल को कोई भी हैकिंग अटेम्प्ट कर सकता है, आपकी website पर मैलवेयर अटैक आ सकता है, प्लगइन बदमाशी कर सकता है, स्टाफ गलती कर सकता है, लेकिन उसका नतीजा कौन भुगतता है? आप, आपका बिजनेस, आपका ब्लॉग। सो आज के इस वीडियो में हम इस backup एंड restore टूल को डिटेल में जानेंगे, एक एक ऑप्शन को स्टडी करके देखेंगे, उसकी क्या खासियत है, उसके क्या यूज हैं, और अपनी website का backup लेना कुछ ही क्लिक्स के अंदर backup लेना सीख लेंगे। Backup लेने के बाद हम ये भी देखेंगे कि अगर भगवान ना करे लेकिन अगर कभी जरूरत पड़ती है तो आप इस लिए हुए backup से अपनी website को restore कैसे कर सकते हैं कॉन्फिडेंटली, ताकि कभी भी जरूरत पड़े तो आप उस backup को restore कर सकें। किसी भी backup का होना ना होना बर्बाद है अगर आप उसे कॉन्फिडेंटली यूज करके अगली बार अपनी website को restore नहीं कर पाते। Hello everyone, I am Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net और आज के वीडियो में हम free backup टूल को यूज कर रहे हैं और उसे यूज करके अपनी website को restore भी कर रहे हैं। सो आज के इस वीडियो में पहले हम एक डमी website का backup लेंगे, फिर उसे खराब करेंगे, फिर उसे restore करेंगे, ताकि आपको कॉन्फिडेंस हो कि अगली बार जब आपको जरूरत पड़ेगी तो आप इस डिफॉल्ट फ्री वाले backup ऑप्शन को यूज कर सकते हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और website का फ्री में backup लेकर देखते हैं कि restore होगा या नहीं होगा। सो, हम आ चुके हैं अपने cPanel पर और ये cPanel जो है वो मे बी आपको यहाँ पर थोड़ी बहुत कलर स्कीम कुछ अलग दिखाई दे रही हो, लेकिन हर एक hosting कंपनी cPanel को थोड़ा बहुत अपने हिसाब से कलर डिफाइन कर लेती है, बट सारे के सारे ऑप्शन सेम होने वाले हैं। सो, इस cPanel पर हमें कहीं कुछ जाने की जरूरत नहीं है, हम यहीं पर सर्च टूल वाले ऑप्शन को यूज करते हैं। यहाँ पर क्लिक करते हैं backup. नाउ यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, backup simple and backup wizard. Backup पर क्लिक करना है, backup विजार्ड पर नहीं जाना है। Backup ज्यादा इजी और स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रोसेस है। ओके, तो हम यहाँ पर backup पर क्लिक कर देते हैं। नाउ backup पर आने के बाद यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई देने, थोड़ा सा यूजर इंटरफेस सिंपल सा है लेकिन अच्छा है। तो यहाँ पर backup में आपको सबसे पहले फुल backup वाला ये बटन दिखाई दे रहा है, इसको अभी हम छोड़ देते हैं। ठीक है, हम नीचे आते हैं और पार्शियल backup पे आएंगे सीधे सीधे। जो लोग इस चैनल के रेगुलर व्यूअर्स हैं वो जानते हैं कि मैं हमेशा प्रैक्टिकल एडवाइस देता हूँ, ऊपर से नीचे तक अगर आपको एक एक बटन को सीधे एक्सप्लेन करना शुरू कर दूँ तो उसमें मजा नहीं आएगा, प्रोफेशनल एडवाइस ज़्यादा जरूरी है। तो यहाँ पर हम होम डायरेक्टरी नाम की इस बटन के ऊपर क्लिक कर देते हैं। ठीक है, जैसे आप होम डायरेक्टरी बटन पर क्लिक करेंगे होगा क्या कि ये backup अपने आप डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। नाउ ये backup डाउनलोड होना शुरू भले ही हो गया है, लेकिन ये कुछ घूमता हुआ ऐसा विंडो दिखाई देगा यहाँ पर आपको, राइट। अगर आप क्रोम पर है तो ये घूमता हुआ एनिमेशन दिखाई देगा और ये एक एक करके फाइल बिल्ड हो रही है।
अब इसका नुकसान क्या है? इसका नुकसान ये है कि जितनी भी आपकी website का पूरा एंटायर backup है, सारी की सारी फाइल्स को जो backup लेना है, वो backup लिया जाएगा आपके क्रोम ब्राउजर को यूज करके। आपके क्रोम ब्राउजर पर ही बिल्ड किया जा रहा है। तो अगर आपकी website बड़ी है, उसमें दो तीन जीबी की फाइल्स हैं और आपको अपना ब्राउजर टैब ये बंद करना है या लैपटॉप थोड़ी देर बाद बंद करना है, ऑफिस से बाहर जाना है, तो ये प्रोसेस अपने आप में रुक सकती है। आप यहाँ पर देख रहे हैं कई बार ये कैंसिल कैंसिल ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसलिए क्योंकि अभी बीच में जैसे ही मैं बंद कर दूंगा इस ब्राउजर विंडो को या कंप्यूटर बंद कर दूंगा या मैं ब्राउजर से दूर चला जाऊंगा तो कुछ भी हो सकता है। तो ये ऑप्शन भले ही देखने में ईजी लगता है, लेकिन ये सही नहीं है। इससे आपका जो पूरा कंप्यूटिंग एक्सपीरियंस है वो खराब होता है। तो इसका दूसरा तरीका, इसका दूसरा तरीका है download a full account backup वाले ऑप्शन को यूज करना। तो हम इस बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले होम डायरेक्टरी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है और होम डायरेक्टरी के बाद यहाँ पर ईमेल एड्रेस एंड वगैरह वगैरह है। नाउ ये अपने आप में थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, ये लाइन आपको यहाँ पर नहीं दिखाई देगी। इस लाइन का मतलब क्या है मैं भी आपको थोड़ी देर में बता देता हूँ। बट यहाँ पर जब दिखाई दे रहा है आपको, ये बेसिकली आपकी website का backup बनाने के लिए ऑप्शन नहीं है, ये backup कहाँ स्टोर होगा उसका ऑप्शन है। ओके, तो हम यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर सबसे पहले होम डायरेक्टरी दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि जब हम यहाँ पर जनरेट backup नाम के बटन पर क्लिक करेंगे तो जो backup जनरेट होगा वो कहाँ पर स्टोर होगा, वो स्टोर होगा होम डायरेक्टरी पर, वहीं पर जाकर सीधे सीधे मेन घर के दरवाजे पर फेंक दिया जाएगा, है ना। इसके बाद दूसरा ऑप्शन है रिमोट एफटीपी सर्वर, यानी कि जिस भी एफटीपी सर्वर का यहाँ पर आप आईडी पासवर्ड देना चाहते हैं उसे प्रोवाइड कर सकते हैं और आपकी website अपना backup बनाने के बाद उस दूसरे सर्वर पर भेज देगी ऑटोमेटिकली। अभी सोचो कितनी अच्छी चीज है कि आप अपनी website का backup सीधे सीधे किसी दूसरी hosting पर डाल सकते हैं। एक hosting का backup दूसरी hosting पर डाल दें, दूसरी hosting का backup तीसरी hosting पर आप डाल सकते हैं। जैसे कि मैंने कई बार अपने पुराने वीडियोस में कहा हुआ है, backup का backup बहुत जरूरी होता है। सो रिमोट एफटीपी सर्वर का यूज करके हम अपने किसी भी दूसरे सर्वर के ऊपर ये backup को ट्रांसफर कर सकते हैं डायरेक्टली बिना डाउनलोड किए हुए। लेकिन ये थोड़ा सा एडवांस यूज केस हो जाता है। अभी अगर आप पहली बार backup बनाना चाह रहे हैं तो सीधे सीधे हम होम डायरेक्टरी को ही यूज कर सकते हैं। यहाँ पर होम डायरेक्टरी नाम के बटन को क्लिक करते हैं और इसके बाद ईमेल एड्रेस नाम के इस बटन पर क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर हम अपना वो ईमेल आईडी डाल देते हैं जिस पर हम backup के होने के बाद इंफॉर्मेशन भेजना चाहते हैं। यहाँ इस ईमेल आईडी पर कोई भी डाउनलोडेबल फाइल नहीं जाने वाली है, ये समझने की जरूरत है। यहाँ पर सिर्फ इंफॉर्मेशन जाएगी कि भाई आपकी website का backup कंप्लीट हो गया है। ऐसा क्यों जरूरी है? क्योंकि जो पूरी प्रोसेस है backup लेने की, ये थोड़ा टाइम ले सकती है। आपकी website hosting का मेन पर्पस होता है website को सर्व करना, backup वगैरह सेकेंडरी प्रोसेस है, इसीलिए उस पर ज्यादा रिसोर्सेज नहीं होते हैं। तो जब भी आप backup लेने का प्रोसेस चालू करेंगे उसमें काफी टाइम लग सकता है, राइट। और आप विंडो को बस ताकते न रह जाएं, इसीलिए आप यहाँ पर backup वाले इस ऑप्शन को यूज करें, यहाँ पर ईमेल आईडी दे दें और जनरेट backup नाम के इस बटन को क्लिक कर दें। एक बार आप क्लिक कर देते हैं तो जब भी ये backup हो जाएगा, पंद्रह मिनट में, बीस मिनट में, दो घंटे में, तीन घंटे में, डिपेंड करता है कि आपकी website कितनी बड़ी है, तब भी आपको एक ईमेल मिल जाएगी और ईमेल आपको यहाँ पर इस तरह से दिखाई दे सकती है। अब ये ईमेल जो है वो स्पैम फोल्डर में भी कई बार चली जाती है बिकॉज बहुत लंबा चौड़ा सा इसका हेडर होता है, नाम अलग होता है, सेंडर ईमेल आईडी अलग हो सकती है। इसीलिए आप अपनी स्पैम बॉक्स को भी एक दो घंटे बाद चेक कर लें ताकि आपको ये ईमेल यहाँ पर मिल जाए, राइट। मेरे भी स्पैम बॉक्स में आ चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्फॉर्मेशन पूरी की पूरी मिल रही है कि you can access the list of locally stored backup files via cPanel's backup interface, यहाँ पर इस तरह से दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब ये backup कहाँ पर है? होम डायरेक्टरी पर ही है, ठीक है, कहीं इधर उधर नहीं गया, होम डायरेक्टरी पर ही ये backup मौजूद है। फोल्डर स्ट्रक्चर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अभी हम इस फोल्डर स्ट्रक्चर को भी देख लेते हैं, बट यहाँ पर साथ में ये भी बता रहा है कि ये backup को डाउनलोड करने का ऑप्शन कहाँ पर मिल रहा है। तो अगर मैं वापस एक बार फिर से backup वाली विंडो पर जाऊं तो आप देख रहे होंगे ये है वो backup जो बना और बनने के बाद यहाँ पर आपको सीधे ये लिंक भी दिखाई दे रहा है। तो अगर मैं इस पर क्लिक करूं तो ये फाइल सीधे सीधे डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। ये फाइल यहाँ पर डाउनलोड होना शुरू हो गई। एक जीबी की फाइल है, वन पॉइंट वन जीबी की, थोड़ी देर में अपने आप कंप्लीट हो जाएगी। ओके, सो अब आपने अपनी सारी फाइल्स का backup ले लिया है, लेकिन अभी भी backup कंप्लीट नहीं हुआ है क्योंकि wordpress वेबसाइट्स के दो पार्ट होते हैं। नंबर एक है फाइल्स और नंबर दो है डेटाबेस। यानी कि आपकी पूरी wordpress वेबसाइट में सारी फाइल्स में ही सब कुछ नहीं होता है, जो टेक्स्ट है, जो इन्फॉर्मेशन है, जो डिज़ाइन है, उन सब की इन्फॉर्मेशन होती है डेटाबेस के अंदर और उस डेटाबेस का अलग से backup लेना पड़ता है। डेटाबेस का backup कैसे लेंगे, यहीं पर वापस आ जाते हैं। इस डाउनलोड फुल अकाउंट backup के नीचे होम डायरेक्टरी का बटन है और होम डायरेक्टरी के नीचे आपको डेटाबेस एक लिस्ट दिखाई देगी। अब इस लिस्ट में हो सकता है आपको एक ही डेटाबेस नाम दिखाई दे और हो सकता है एक से ज्यादा भी दिखाई दे सकते हैं। इनमें से एक आपकी वेबसाइट का डेटाबेस है, आपको उसी का backup लेना है। तो यहाँ पर आप एक बार किसी भी एक डेटाबेस के नाम के ऊपर क्लिक करेंगे और अपने आप तुरंत ही वो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर ही डाउनलोड होना शुरू हो गया। सिर्फ एक एमबी का डेटाबेस था, ये जल्दी हो जाएगी। हमेशा हर एक वेबसाइट में डेटाबेस का साइज आपकी फाइल के साइज के कंपैरिजन में बहुत कम होता है। एक एमबी का, दो एमबी का, मे बी कभी कभार बहुत बड़ी वेबसाइट में दस पंद्रह एमबी का होगा, बट उससे ज्यादा नहीं होता, अधिकतर नहीं होता, बट हो सकता है, इट्स नॉट इम्पॉसिबल. लेकिन अगर आपकी वेबसाइट के backup वाले विंडो में यहाँ पर एक से ज्यादा नाम दिखाई दे रहे हैं और आपको श्योर नहीं है कि आपकी वेबसाइट का एक्चुअली में डेटाबेस है कौन सा, तो इसे श्योर करने का भी एक तरीका है। हम cPanel को दूसरी टैब पर ओपन करते हैं, मेन cPanel को, और यहाँ पर हम सर्च करते हैं फाइल मैनेजर। फाइल मैनेजर हमने क्लिक कर लिया है और यहाँ पर हमें आना होगा अपनी वेबसाइट, जो हमारी वेबसाइट है जिस पर हम ये काम कर रहे हैं, उस वेबसाइट के फोल्डर के अंदर आना पड़ेगा। ठीक है, जिस भी वेबसाइट के लिए आप ये काम कर रहे हैं उस वेबसाइट के अंदर आना पड़ेगा। और अंदर आने के बाद आपको यहाँ पर वेबसाइट की एक फाइल देखनी होगी जो है W P config dot P H P. W P config dot P H P के ऊपर राइट क्लिक करते हैं, एडिट या व्यू दोनों में से किसी भी एक बटन को क्लिक कर लेते हैं। मेरी हैबिट एडिट बटन क्लिक करने की, मेरा हाथ वहीं पर जाता है, एडिट बटन पर मैंने क्लिक कर लिया। यहाँ पर चेंज कोई भी नहीं करना, धीरे धीरे आते जाते हैं और एक लाइन मिलेगी आपको D B underscore name, D B underscore name, इसके सामने ये नाम देखना है आपको। ये क्या है? W P one sixty two, यानी कि इस destination dot aim class dot net website का जो डेटाबेस है, डी बी डेटाबेस, उसका नाम क्या है? W P one six two. ये सिर्फ नंबर याद रख लेना है। इसको कट डाउन कर देता हूँ, इसको हटा देता हूँ और यहाँ पर वापस आते हैं backup वाले विंडो पर। तो जो हमारी डेमो Website है destination dot aim class dot net, उसका डेटाबेस ये है। इसके ऊपर हमने क्लिक किया और हमारी डेटाबेस वाली फाइल यहाँ पर फिर से अगेन डाउनलोड हो जाती है। सो डेटाबेस वाली फाइल का हमने backup ले लिया ऑलरेडी और हमारी सारी फाइल्स का backup डाउनलोड हो रहा है one point one two G B का, जिसमें 12 से 15 मिनट का टाइम लग सकता है। उतनी देर वेट कर लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर हम आगे जो restore वाला प्रोसेस है उसको पूरा करके आपको दिखाएंगे। तब तक एडिटिंग वाला ब्रेक ले लेते हैं। वैसे जो backup फाइल आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, ये जो इसका नाम है dash three dash one dash double zero, इसको देख लेते हैं फाइल मैनेजर पर कहाँ मिल रही है। फाइल मैनेजर पर क्लिक करते हैं और इसके बाद जो फोल्डर है, सो ये फाइल मैनेजर हमारा यहाँ पर लोड हो गया है। थोड़ा सा स्लो काम करता हुआ दिखाई दे रहा है बिकॉज ऑलरेडी इसी hosting से मैं ये फाइल्स डाउनलोड कर रहा हूँ, तो जितना टाइम यहाँ डाउनलोड करने में लगेगा उतना ही ज़्यादा ये स्लो चलेगा। सो यहाँ पर अभी हम अगर वापस ईमेल पर जाएं तो हमारा जो backup फाइल है वो कहाँ होनी चाहिए, स्लैश होम स्लैश इस डायरेक्टरी के अंदर। डायरेक्टरी का नाम आप देख लें, प्रोनाउंस नहीं किया जा सकता, लेकिन F A S X last में दिखाई दे रहा है। वापस आ जाता हूँ मैं cPanel पर और यहाँ पर होम ये F A S X, right, यानी कि इसी फोल्डर में ये फाइल होनी चाहिए। थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं, ये फाइल यहाँ पर दिखाई दे रही है, backup three dash one dash double zero, ये one point seven G B की फाइल है। तो आप चाहो तो यहाँ से राइट क्लिक करके और इसके बाद डाउनलोड कर लो, या फिर backup वाले इस विंडो पर आने के बाद यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड कर लो। काम एक ही होना है, कान चाहे इधर से पकड़ें या उधर से पकड़ें। तो अब हम आधे घंटे का ब्रेक लेते हैं और इस फाइल के डाउनलोड होने के बाद वापस आते हैं backup वाले विंडो पर, इस प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं। और यहाँ पर अब हमें restore करना है अपनी Website को, कोई प्रॉब्लम हो चुकी है, हमें उससे बचाना है अपनी Website को। तो हमें यहाँ पर दो फाइल्स को अप करना पड़ेगा। सबसे पहले हमें यहाँ पर क्लिक करना होगा इस होम डायरेक्टरी backup नाम के बटन के ऊपर, राइट। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपने जो अभी वन पॉइंट वन जी बी वाली फाइल, बड़ी वाली फाइल जो आपने डाउनलोड की है, उसको यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे, ओके। एंड देन इसके बाद आप सेलेक्ट करेंगे अपने एसक्यूएल डेटाबेस वाले इस बटन को, राइट। और जो आपने छोटी वाली फाइल डाउनलोड की थी जिसके लास्ट में आपको S Q L dot G Z मिल सकता है, इसको क्लिक करेंगे, ओपन कर लेंगे, राइट। एंड देन इसके बाद यहाँ पर आपको अपलोड बटन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर फाइल restore हो रही है, ये पूरी वन पॉइंट वन जी बी की फाइल अपलोड होगी और इसके बाद ये restore होगा। एक बार जब ये restore हो जाता है, इसके बाद आपको यहाँ पर एसक्यूएल डेटाबेस को भी restore करना होगा। और उसके बाद हम क्लिक करेंगे इस एसक्यूएल डेटाबेस के नीचे बने हुए अपलोड बटन के ऊपर और हमारा डेटाबेस भी restore हो जाएगा। एक बार जैसे ये दोनों फाइल अपलोड हो जाती हैं, यहाँ पर सक्सेस वाला मैसेज आपको दिखाई देगा और आपकी Website वापस पुराने स्टाइल में restore हो जाएगी, जितना भी कंटेंट था वगैरह वगैरह सारी चीज़ें वापस आ जाएंगी। वैसे अगर ये प्रोसेस किसी भी स्टेप पर आपको बहुत ज़्यादा लगती है और आपको लगता है कि यार इतना सब कुछ मैं नहीं कर सकता हूँ, इतना ज़्यादा बिजी लाइफस्टाइल में मैं अपना बिजनेस मैनेज करूँ या फिर सिर्फ backup को बार बार मैनेज करता रहूँ, तो आपके पास ईजी तरीका भी है। ब्लॉग वॉल्ट नाम के एक प्लगइन को यूज़ कर सकते हैं।
ब्लॉग वॉल्ट आपके लिए ऑटोमेटेड backup की फैसिलिटी क्रिएट करता है और एक और अच्छी बात यह है कि आपका backup जो है वो सिर्फ आपकी मेमोरी पर डिपेंड नहीं करता है, आपके hosting प्लान के स्टोरेज के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, आपके कंप्यूटर के स्टोरेज के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, बल्कि ये सीधे सीधे क्लाउड पर backup लेता है। तो एवरी डे आपकी website का एक backup ऑटोमेटिकली लिया जाएगा, आपको पता भी नहीं लगेगा, और क्लाउड पर स्टोर कर दिया जाएगा। जब भी आपको restore करना है आपको सिर्फ डेट सेलेक्ट करनी है कि आप कितने दिन पहले का backup यूज़ करना चाहते हैं। डेट सेलेक्ट की, restore बटन के ऊपर क्लिक किया और website ऑटोमेटिकली पुराने वाले वर्जन पर लौट जाएगी। कुछ भी नहीं करना इधर उधर, कुछ भी मेमोरी यूज़ वगैरह यूज़ नहीं करना, कुछ भी इधर उधर मेमोरी में रखने की, अलर्ट लगाने की, अलार्म लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। So if you are serious about your business and या ब्लॉग और आप एक प्रोफेशनल सेटअप में काम कर रहे हैं तो आप ब्लॉग वॉल्ट यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज फ्री वाला ऑप्शन तो आपके पास है ही, चाहे आप जो भी मेथड यूज़ करें, बट एटलीस्ट अपनी website का backup जरूर लें। जैसा मैंने कहा, जो website से करे प्यार वो backup से कैसे करे इनकार। सो आई होप कि आज के बाद आप अपनी website का backup रेगुलरली लेते रहेंगे और जब भी जरूरत पड़े तो आप restore करने के लिए भी रेडी रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और टिप और किसी और ट्रिक के साथ में। तब तक के लिए keep learning, keep watching. Thank you so much for watching this video. My name is Amit Tiwari from amitttiwari.net and I will see you next time. Take care.